नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे इस चैनल वेदिक द्रिश्टी पर दोस्तों हमारे शास्त्रों में रात्री को सोने से लेकर सुबह जागने तक किये जाने वाले सभी क्रियाकलापों के विशय में बड़ा ही महत्वपूर्ण ज्यान दिया है जिसे आज का विज्ञान भी लाबकारी मानता है जो हमारे प्राचीन रिशी मुनियों ने 1000 वर्ष पहले बताया था वो विज्ञान आज हमें बता रहा है लेकिन फिर भी कुछ लोग अपने प्राचीन मूलियों पर ध्यान नहीं देते हैं और इनसे मिलने वाले शुब फलों से बंचित रह जाते हैं वास्तु शास्त्र के अनुसार हमें रात को सोते समय अपने पास कुछ ऐसी चीजें नहीं रखनी चाहिए जिनसे निकलने वाली नकाराक्मक उर्जा हमारे जीवन पर गहरा प्रभाव डालती हो वास्तु शास्त्र में बताया गया है कि ये चीजें अगर कोई स्त्री पास रखकर सोती है तो उसके जीवन में दुर्भाद्या आता है घर परिवार में आर्थिक परेशानिया शुरू हो जाती है, परिवार में कला बढ़ता है, अचानक धन का नाश हो जाता है और विद्यार्थियों का भविश्य भी खराब होने लगता है इसलिए आप भी सोते समय अपने पास ये चीजे रख कर ना सोए बहुत से लोग जाने अंजाने में ही इन चीजों को अपने पास रख कर सोते हैं शायद ये किसी गलत जानकारी के कारण करते हैं या फिर जगह की कमी के कारण वो सोते समय इन चीजों को अपने सिरहाने पर रख कर सोते हैं जिस कारण उन्हें कई परिशानियों का सामना करना पड़ सकता है। तो चलिए जान लेते हैं, वास्तु शास्त्र के अनुसार हमें सोते समय अपने पास कौन सी चीजें नहीं रखनी चाहिए। लेकिन उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करें। अपने पैर दक्षिन अथवा पूर्व दिशा में नहीं रखने चाहिए। और वो जीवन में सदैव ही उन्नती करता है। दूसरी बात, कई लोग सोते समय अपनेने पानी रख कर सोते हैं। वास्तु शास्त्र में इसे अशुब कारक माना गया है। सोते समय अपने सिरहाने जल रखने से व्यक्ति का चंद्रमा प्रभावित हो जाता है और इसका असर उसके मानसिक स्वास्थय पर भी पड़ता है। इसलिए व्यक्ति को अपने सराहने पानी रख कर कभी भी नहीं सोना चाहिए। तीसरी बात, सोते समय ध्यान रखें कि अपने पास या बेड के नीचे जूते अथवा चपल कभी भी ना रखें। ये दुरभाग्य को आमंतरन देता है। चपल और जूते पैरों में पहनने के साधन है। आथ है हमारे शरीर की सारी नकारात्मक उर्जा इनहीं से होकर बाहर निकलती है। अगर आप इनहें अपने पास रख कर सोएंगे तो इसका असर आपके जीवन पर पढ़ सकता है। चौथी बात वास्तु शास्त्र के अनुसार जी स्थान पर आप सोते हैं उस स्थान पर आपके सामने आईना बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। सोते समय आईने में अपनी छवी कभी नहीं देखनी चाहिए और सुभा उठने के तुरंत बाद भी आईने में अपनी छवी देखना दुर्भाग्य कारक होता है। इससे व्यक्ति में डर और भ्रम अनुसार सोते समय अपने पास किसी भी प्रकार का सुगंधित तेल ना रखें। तेल नकारात्मक शक्तियों को आकरशित करता है। जिसे अपने पास रखेंगे तो ये नकारात्मक शक्तियां आपके जीवन पर प्रभाव डाल सकती है। छटी बात वास्तु के अनुसार अपने सराहने या अपने आसपास किताबे रखकर सोना अनुचित माना गया है। खासकर विद्यार्थियों को इस बात का ध्यान रखना चाहिए क्योंकि किताबों में मा सरस्वती का वास होता है। उन्हें अपने सरहाने पर रखकर सोने से कि स्वती की क्रिपा आपको प्राप्त नहीं हो पाएगी। किताबों को पढ़ने के बाद उनके उचित स्थान पर रखें। सात्वी बात, शास्त्रों के अनुसार मनुष्य को धन या धन संबंधित कोई भी चीज अपने सिरहाने रखकर नहीं सोना चाहिए। इससे अचानक खर्च बढ़ने लगते हैं और धन की हानी का सामना करना पड़ता है। पैसे को उसके उचित स्थान पर रखना चाहिए। धन का महालक्ष्मी की तरह ही सम्मान करे तभी उसमें व्रिध्धी होती है। आठवी बात कभी भी अपने बेडरूम में किसी भी कोने में जाडू खड़ी करके ना रखें। इससे धन की हानी होती है और घर में तनाव की स्थिती बनी रहती है। नौमवी बात रात में सोते समय अपने पास किसी भी प्रकार के धूमरपान या नशे की वस्तु ना रखें या बेडरूम के अंदर किसी भी प्रकार के अशलील चित्र या साहित्य ना रखें। ऐसा करने से आसपास का वातावर्ण अपवित्र हो जाता है और नकारात्मकता फैलती है। जिससे स्थान पर आप सोते हैं। उस स्थान की दीवार पर कभी भी हिंसक पशुओं या लडाई के चित्र नहीं लगाने चाहिए। इसका नकारात्मक प्रभाव आपके उपर पड़ता है और आपका स्वभाव अधिक उग्र बनने लगता है। जिस कारण आपको कई परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। सोते समय अपने सिरहाने में कभी भी चाबिया ये लोहे की चीज भूल से भी ना रखें, नहीं तो व्यक्ति के शत्रों की संख्या अधिक बढ़ जाती है। लेकिन अगर आप शत्रों से पीडित हैं, तो सोते समय अपने पलंग के नीचे एक लोहे का रोड अवश्य रखें, लेकिन इसे अपने सरहाने भूल कर भी ना रखें। तो वो तो ये थी वो चीजें जो सोते समय हमें अपने पास नहीं रखने चाहिए। इसी तरह शास्त्रों में कुछ ऐसे कारियों का भी जित्र है, जिन्हें हमें रात में नहीं करना चाहिए। क्योंकि इन कामों को करने से नकारात्मक शक्तियां बढ़ती है। नमबर एक मान्यता है कि रात के समय कभी भी नाखून नहीं काटने चाहिए। इससे घर में दरिद्रता आती है। कहा जाता है कि जो लोग रात में नाखून काटते हैं, उनसे मा लक्षमी रूठ जाती है। नमबर दो, शास्त्रों के अनुसार रात को बाल खोल कर सोने से नकारात्मक शक्तियां आकर्शित होती है। मान्यता है कि जो महिलाए रात के समय बाल खोल कर सोती है, उनके घर की खुशाली पर प्रभाफ पड़ता है और पती की आयू भी कम होती है। नमबर तीन, परफ्यूम या लगाकर, शादी या पार्टी में जाना बहुत से लोगों का शौक होता है, लेकिन अगर पार्टी रात के समय हो तो परफ्यूम लगाकर नहीं जाना चाहिए। माना जाता है कि ऐसा करने से अच्छी और बुरी दोनों तरहे की शक्तियां हमारी और आकरशित होती है, या अगर आपने इत्रका इस्तमाल किया है, तो सोने से पहले कपड़े जरूर बदल लें। रात में सोते समय लोग घर में खुश्बू के लिए स्प्रे करते हैं। वास्तु के अनुसार ऐसा भी नहीं करना चाहिए क्योंकि इससे घर में नकारात मुक्ता आती है। नमबर चार, रात के समय कभी भी जूठे बरतन रसोई में नहीं छोड़ने चाहिए। मान्यता है कि जो लोग रात को बरतन गंदे छोड़ते हैं या रसोई की सफाई नहीं करते, उनके घर में कभी भी लक्ष्मी वास नहीं करती। नमबर पांच मान्यता है कि रात को या सूरच के ढल जाने के बाद घर में जाडु नहीं लगानी चाहिए। ऐसा करने से घर की बरकत खत्म होने लगती है। जाडु में मा लक्ष्मी का वास माना जाता है, इसलिए जाडु को दक्षिन दिशा में रखकर सोना चाहिए। इससे मा लक्ष्मी की कृपा होती है। नमबर छे, जिन्स बिस्तर पर रात में हम सोते हैं। अगर वो बिस्तर हमारे मन के मताबिक है, तो रात में हमें अच्छी नींद आती है, जिससे हमारी ठकान भी दूर हो जाती है। इसलिए रात में सोने वाला बिस्तर सुन्दर, मुलायम और आरामदायक होना चाहिए। साथ ही बिस्तर पर बिच्छा हुआ चादर और तकिये का रंग भी आकरशक होना चाहिए। लेकिन ज्यादा तेज रंग की चीजों का इस्तिमाल बिस्तर पर नहीं होना चाहिए। सोने से पहले बिस्तर को अच्छे से साफ भी कर लेना चाहिए। रात में सोने के पहले कपूर जलाना चाहिए। अपने सैने कक्ष में कपूर जलाए इससे रात में बहुत अच्छी नींद आती है और सभी तरह के तनाव भी खत्म हो जाते हैं। रात में कभी भी जूठे मोह या बिना पैर धोय भी नहीं सोना चाहिए। रात में सोने से पहले दो घंटे पहले खाना खा लेना चाहिए और रात में साधा और हल्का भोजन ही करना चाहिए। रात में सोने से पहले अपने इश्ट देव का नाम जरूर लेना चाहिए। रात में हमेशा बाइं करवट लेकर सोना चाहिए। इससे सेहत भी अच्छी रहती है और दिन भर में किसी भी प्रकार की नकारात मुकता में अगर आप पर प्रभाव डाला है तो वो भी दूर हो और हाँ इस विडियो से कोई भी सवाल है तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखे और आपके पास कोई भी सवाल नहीं तो यस लिखे क्योंकि यस लिखने से विडियो बनाने का मोटिवेशन मिलता है धन्यवाद